खजूर ऐसे पॉश्टिक गुणों का खजाना है जिसे किसी भी मौसम में खाना सेहत के लिए फायदेमंद है खास्तोर से महिलाओं को तो इसी रोजाना ही थोड़ा बहुत खाना चाहिए आईए जानते हैं कि खजूर को डाइट में शामल करने से सेहत को कौन से बहतरीन कई तरह के अमीनो एसिट से भरपूर खजूर घुलनशील और अगुलनशील फायबर्स का खजाना है जो न केवल आपकी सेहत के लिए फायदेमंद है बलकि आपके पाचनतंत्र को मजबूत कर उसके बहतर क्रियानवयन के लिए भी सहायक है इसमें पाया जाने वाला पोटेशियम भोजन को अच्छी तरह से पचाने में मदद करता है और डाइरिया जैसी समस्या होने पर खच रका उप्योग करना एक बहतर विकल्प के तौर पर देखा जाता है गभर्वती महिलाओं में एनिमिया होने पर यहकार गहे इसमें केल्शियम के साथ साथ आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है जो न केवल शरीर में हीमोगलोबिन का स्तर बढ़ाने में मदद करता है बलकि शरीर को आवश्यक उर्जा भी प्रदान करता है मैगनीशियम कॉपर मैंगनीज बिटामिन बी पांच बिटामिन बी तीन और सेलेनियम से भरपूर होने के कारण यह हड़ियों और दातों को मजबूत बनाने में मदद करता है और आतों में होने वाले संक्रमन से बचाता है जोड़ों में दर्ट की समस्या होने पर प्रते दिन कुछ मात्रा में खजूर का सेवन करने से लाब होता है इससे केलशियम की कमी भी पर री हो जाती है कब्स की समस्या होने पर भी खजूर काफी फायदे मंद होता है इसके लिए खजूर को रात भर भिगो कर रखें और सुबह उटकर खाएं इसमें प्रचुर मात्रा में फाइबर और अन्य पोशक तत्व होते हैं जो कब्जियत से निजात दिलाने में मदद करते हैं दिल और दिमाग दोनों के ही लिए खजूर काफी लाबदायक होता है इसमें मौजूद बिटामिन्स, मिनरल्स और अन्य पोशक तत्व तंत्र का तंत्र को स्वस्थ रखने के साथ ही दिमाग को सक्रिय रखता है और दिल की बीमारी के खत्रे को कम करता है खजूर में प्राकृतिक शर्करा पाई जाती है जो ग्लूकोस, फ्रक्टोस और सुक्रोस के रूप में होती है यह शरीर में उर्जा के स्तर को बनाए रखने में मदद करती है दिन में इसका प्रयोग आपको उर्जावान बनाए रखने में सहायक है आखों के लिए खजूर बहुत अच्छा होता है इसमें विटामिन A और एंटी आक्सीडिन्ट तत्व भरपूर मात्रा पाई जाते हैं जो कि रतौन धी एवं आखों के अन्य समस्याओं में बहुत फाइदे मन्द माना जाता है सेक्सूल स्टैमिना बढ़ाने के लिए भी खजूर का इस्तिमाल होता है खजूर को रात भर बकरी के दूद में गला कर सुबह पीस कर फिर इसमें थोड़ शेहत और इलाइची मिला कर सेवन करने से सेक्स संबंधी समस्याओं में लाब होता है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करे शेयर करे और हमारा हाश्मी.com चैनल सब्सक्राइब करें हन्यवाद